राधे कृष्णा भक्तों, जय माता दी, हर हर महादेव। आज मैं आप सभी के समक्ष एक और वीडियो लेकर उपस्थित हुई हूँ और आज मैं बताने वाली हूँ कि जो शरद पूर्णिमा होती है उस दिन खीर का क्या महत्व होता है, उस खीर को क्या करना है, उस दिन खीर हम क्यों बनाते हैं। तो आज मैं इस विषय के ऊपर आप सभी को जानकारी दूंगी। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर मेरी ये जानकारी आप सभी को पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दें। साथ में एक छोटा सा बेल आइकन है, उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक पहुँच जाए। तो भक्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हिंदू धर्म के अनुसार शरद पूर्णिमा जो है उसे बहुत ही ज़्यादा महत्व दिया गया है। अश्विन मास की पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा कहते हैं। तो जो शरद पूर्णिमा है उस उसको हम कोजागरी पूर्णिमा भी कहते हैं। बहुत लोग इसे कौमुदी व्रत के नाम से भी जानते हैं। और इस दिन जो चंद्रमा है उनको अर्घ दिया जाता है, उनको उनकी पूजा की जाती है। माता लक्ष्मी सहित विष्णु भगवान की भी पूजा की जाती है। इस दिन को पवित्र इसलिए माना गया है, कहा जाता है कि इस दिन माता लक्ष्मी जो है वो धरती पर आई थी और मंथन, समुद्र मंथन के दौरान जो है माता लक्ष्मी इसी दिन धरती पर अवतरित हुई थी। और उसके बाद इस दिन जो है माता पार्वती और भगवान शिव के जो पुत्र हैं कुमार कार्तिकेय का भी जन्म माना जाता है। तो इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा शुभ माना गया है। तो खीर का इसमें शरद पूर्णिमा में क्या महत्व है? तो शरद पूर्णिमा के दिन आप सबसे पहले खीर बना लें। उस खीर को आप किसी बर्तन में निकाल करके या कटोरे में निकाल करके उसे खुले आसमान के नीचे रख दीजिए और उसी खीर को सुबह दूसरे दिन आप सभी परिवार में प्रसाद के रूप में वितरण कर दीजिए। कहा जाता है कि इस दिन जो है शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा जो है सोलह कलाओं से परिपूर्ण होती है। तो इस दिन जो है आसमान से अमृत की वर्षा होती है और इसीलिए जो है शरद पूर्णिमा के दिन खीर बनाकर उसे प्रसाद के रूप में लेना चाहिए ताकि जो भी रोग है, आपके शरीर में कष्ट है, आप, आपकी जो भी शरीर की पीड़ाएं हैं वो दूर होती हैं। और साथ ही साथ शरद पूर्णिमा के दिन आपको माता लक्ष्मी को खीर का भोग अवश्य लगाना चाहिए। दूध जो है वो गाय का ही होना चाहिए। उस दूध में बना करके आप माता लक्ष्मी को आप खीर का भोग लगा सकते हैं, उनकी पूजा कीजिए। जो भी आर्थिक तंगी है आपकी, उन सभी से आपको जो है वो छुटकारा मिलता है। इसलिए खीर का जो है इस दिन बहुत ही ज़्यादा महत्व माना गया है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन जो है पूरी प्रकृति माँ लक्ष्मी का स्वागत करती है। कहते हैं कि इस रात को देखने के लिए समस्त जो है देवतागण स्वर्ग से पृथ्वी पर आते हैं। और शरद पूर्णिमा के दिन जो भगवान विष्णु है गरुड़ पे सवार होकर माता लक्ष्मी के साथ पूरी पृथ्वी का भ्रमण करते हैं। माता लक्ष्मी अपने भक्तों पर इस दिन कृपा बरसाती है। तो इस दिन जो है आप घर को बहुत ही साफ़ सुथरा रखिए। ऐसे भी घर को आपको साफ़ सुथरा ही रखना चाहिए। अगर आप धन संबंधी समस्याओं से जूझ रहे हैं तो आपको इससे जो है राहत मिलेगी। और रात्रि के समय आपको किसी भी कमरे को अंधेरा नहीं रखना है। आपको हमेशा उसमें रोशनी रखनी है। आपको मुख्य द्वार पर रोशनी करनी है, क्योंकि जहाँ रोशनी होती है माता लक्ष्मी का वहीं पर वास होता है। जहाँ पर साफ़ सफाई रहती है वहीं पर माता लक्ष्मी का वास होता है। तो खीर संबंधी जो ये मुख्य बातें मैंने आपको बताई, ये शरद पूर्णिमा के दिन आप ज़रूर करके देखिए, आपको लाभ होगा। उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव, राधे राधे।